शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर 19। जैसा कि आपको पता है मंडे को आपकी गुरु नानक जयंती थी, इस वजह से आपकी वर्कशीट नहीं आई है। तो आज आपकी वर्कशीट आई है, आप आप लोग करेंगे। तो पहले इसे अच्छे से लेबल कर लेते हैं। इस वाली वर्कशीट में मैं सिर्फ और सिर्फ आपको आंसर बताऊंगी। अगर आप चाहते हैं कि आपको फुल एक्सप्लेनेशन के साथ मिले तो आप दूसरी वर्कशीट देख सकते हैं, उसमें फुल एक्सप्लेनेशन के साथ आंसर भी होंगे। तो आज मैथ्स की वर्कशीट है, क्लास डेट अपना नाम लिख लेंगे। चलिए तो पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं हम लोग। देखिए यहाँ आपका पहला क्वेश्चन लिखा है, find the difference of the following like fraction. अब ये लाइक फ्रैक्शन से हमने इसमें ऐड करना तो सीख लिया था, आज हमें इसमें माइनस करना है। तो चलिए एक काम करते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। अब देखिए यहाँ आपके दोनों में कॉमन है, ठीक है, डिनोमिनेटर या जो आपका हर है वो क्या है, एक जैसा है। तो आप हर यहाँ लिख देंगे, कॉमन रहेगा, और ऊपर वाले नंबरों को हम क्या कर लेते हैं, माइनस कर लेते हैं, क्योंकि माइनस करना है, ठीक। तो इस तरह से ये आपका आंसर आ जाएगा। सेम दूसरे वाले में देखिए दोनों का हर या डिनोमिनेटर सेम है, तो हम लोग डिनोमिनेटर या अंश को क्या करेंगे, माइनस कर लेंगे, और हर यानी डिनोमिनेटर सेम रहेगा आपका, ठीक। तो जब आप माइनस करेंगे चौदह में से तीन गया, ग्यारह बटे में सात, सत्रह आंसर आ जाएगा आपका। कर सकते हैं ना, बहुत आसान है, आप लोग कर लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं हम लोग। अब देखिए यहाँ आपका दूसरा क्वेश्चन लिखा है, find the difference of the following unlike fraction. अब आपको अनलाइक फ्रैक्शन में डिफरेंस निकाल रहे हैं, सेम उसी तरह से जिस तरह से आपने पिछली बार इसे प्लस करा था, ऐसे ही इसमें हम माइनस करेंगे। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। अब देखिए यहाँ आपका लिखा है छः बटे में ग्यारह माइनस एक बटे में छः, ठीक है। तो अब हमने आपको क्या समझाया था पहले भी कि इसको नीचे को यानी कि आपका जो हर है या डिनोमिनेटर है इसको इक्वल करना होता है, जिसके लिए हम क्या करते हैं, पहले इस वाले डिजिट को लिखते हैं और नीचे वाले से दोनों तरफ मल्टीप्लाई करते हैं। तो देखिए दोनों तरफ सिक्स से मल्टीप्लाई कर दी। देन हम क्या करेंगे उसके बाद, मतलब ये वाले डिजिट लिखेंगे और इधर के नीचे वाले से दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। ये देखिए ये कर दिया है ना। अब जब आपने सिक्स सिक्स करा तो सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स हो गया और इलेवन सिक्स सिक्सटी सिक्स, ठीक है। इसी तरह से इलेवन वन इलेवन और सिक्स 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 इलेवन सिक्सटी सिक्स, ठीक है। तो अब आप देख सकते हैं यानी दोनों के डिनोमिनेटर या हर जिसे हम कहेंगे वो दोनों के सेम आ गए, यानी 66 आ गए। अब जो आपके अंश बचे यानी कि डिनोमिनेटर्स जो बचे आपके वो आपके ऊपर लिखे। अब आप इनको इजीली माइनस कर सकते हैं, देन आपका आंसर 25 अपॉन सिक्सटी सिक्स आ जाएगा, ठीक। अब चलिए आपका इसी का नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो आपका जो नेक्स्ट पॉइंट दिया गया था वो लिखा है सेवन अपॉन में नाइन माइनस टू अपॉन में थ्री। अब आपको इसे सॉल्व करना है, ये आपका क्वेश्चन है, ठीक। तो पहले की तरह हम इस पॉइंट को यहाँ लिख लेंगे और इस थ्री से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर देंगे, जो कि हमने यहाँ कर दिया। तो देखिए सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन आ गया, ठीक। अब देखिए अब आप ये वाला नंबर यहाँ लिखेंगे इस तरह से और इस वाले लाइन से दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, जो कि यहाँ हमने कर दिया। अब देखिए टू नाइन ज़ा एटीन और नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। तो इस तरह से आप देख सकते हैं दोनों के डिनोमिनेटर्स या हर जो है वो कॉमन हो गए, यानी एक जैसे हो गए हैं। तो अब इसको हम सेम मान लेंगे, सत्ताईस का सत्ताईस लिख लेंगे।
अब 21 में से 18 आसानी से जा सकता है और हम 21 में से 18 को माइनस करेंगे तो हमारा आंसर बचेगा तीन बटे में सत्ताईस। अब हम इसे काट सकते हैं, तीन इकम तीन, तीन निम सत्ताईस, तो एक बटे में नौ हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो आप इस तरह से लिख लेंगे। चलिए तो आज की worksheet को यही खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.